नमस्कार स्वागत है आप सभी का आपके अपने अपने अन्लेइन संसान परिक्षा प्लस में मैं आलोग शुक्ला अभी सुप्रीम कूर्ट जेसी ने एक एक्जाम की नूटिस निकाल के आप सभी को बहुत ज्यादा परिशान हो लेकिन वीडियो सुरुवात करने से पहले मै इतना बोलूँगा कि यह जो आपके थम्लेल तो देख लिया होगा और अब इस वीडियो में यकीन मैं दस दिन में वो बेस्ट स्टेडी प्लान वो बेस्ट स्टेजी बताने वाला हूँ जो आपके लिए सबसे ज़्यादा कामगा सावित होने वाली है और आपकी बहुत जी संस्थाएं हैं जो अभी तक कोर्स ही नहीं कंप्लेट करा पाई है हाला कि टीम परिक्षा प्लस जहां पर हजारों बच्चों का विस्वास जीत के और फिर कहीं न कहीं इसका सिलेबस टाइम के पहले ही खतम कर चुकी है और सिलेबस खतम करने के बाद हम लोग रिवीज मोड में आने के लिए लेकिन मैं फिर भी आपको अब जो बेस्ट हो सकता है वो बताने का पूरा प्रयास करूंगा यदि आप चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लो और जो इसे फॉलो जरूर करो क्योंकि आपको यह बहुत ज़्यदा मदद करने वाला है अगर हम पूरे पेपर सुप्रीम कोड जेशी के पूरे पेपर को देखे तो यह दो पार्ट में डिवाइड़ है और सबसे बड़ी बात है जो साइट बहुत कम बच्चों को पता होती है मैंने आपको पहले भी बताया था कि सुप्रीम कोर्ट बिना किसी नूटिस के सेक कोशन यहां पर पचास कोशन क्या होगा और सुरव कोशन में तेरा कोशन वी, कमपल्सरी ही है और 50,50 लगबंग दोनों का हो जाता है, चल्य तो यह हम 50 कोशन, कोशिन यहां पर कैसे लाएं तेरा कोशिन यहां पर कैसे लाएं और सबसे बड़ी वात है कि क्या सेक्षिनल कॉटाफी क्लियर करने से हमारा सेलेक्शन हो जाएगा एक बात समझना जो मैं आपको शुरुआत नहीं बोलना चाहरा हूँ मैं एक एक टॉपिक को आपको पूरा सब कुछ बहुत अच्छे से बताने वाला हूँ आप देख सकते हो लेकिन उससे पहले एक चीज़ समझना कि जो समय आपके पास कम है इसके साथ ही है टाइपिंग है ना इसके साथ है टाइपिंग और जो आप सबसे ज़्यादा पैनिक भी हो रहे हो इस टाइपिंग को ले पिर दस दिन में बना पना मुस्किल है ये बात मुझे पता है और ये बात आपको ही पता है ये बात पूरी दुनिया को पता है कि हाई टेली नहीं आती इवेन अगर आपकी यहाँ पर 40 की स्पीड आ रही है तब आप ये मान के चलो कि तब एक्जाम में 35 की स्पीड आएग तो थोड़ा सा गरबर हुआ अच्छा आपका दिमाग महीं पर लगा रहेगा कि हां यार टेपर में ये कोशन ऐसे हो गरबर हो गया अच्छा हो गया और तुरंत आपको टाइपिंग करनी पड़ेगी तो वो दिमाग आपको कूल होई नहीं पाएगा उसी टेंप्रामेंट ही डाल दू में एक्जाम ही देने ना जाओ ये बिल्कुल गलत है एक्जाम देने जाओ बाकी भाई जो सकम समय में है और ऐसा नहीं है कि केवल आप ही हो यहां पे सबकी लिए सेम सिचुएशन है सभी लोग परिसानी में है सभी लोग सेलिंग इंदा सेम बोट वाली कंडि जाता है तो जो अच्छा परफॉर्म कर लेता है उसी का हो जाता है वहीं यह पर सिकंदर हो जाएगा इस बात को समझना बहुत सारे बच्चे टाइपिंग से छटेंगे बहुत सारे बच्चे किस में छटेंगे अब्जेक्टिंग में छटेंगे तो यदि आपके 30, 35, 40 की स्पीड आ रही है तो आप निश्चित 100% मान के चलो कि आप सेलेक्शन के बहुत करीब हो और अगर आपका ये भी तैयार है सात में दोनों सोने पे सुहागा है तो आप निश्चित बहुत एकदम पैनिकनेस हटा दो और फिर अपनी तैयारी में जुड़ जो दस दिन अच्चे से रिवाइस कर लो आपका सेलेक्शन हो जाएगा यदि आपके स्पेड बिल्कुल नहीं बन पारी है तो आपको थोड़े से सोचनी की जरुवत है जादा बेटर होगा कि आप कोई और एक्जाम भी देख लो इस दस दिन में सायद क्योंकि टाइपिंग में पास नहीं होगे परिसान होगे मत दो पहले जाएट कर लो और अगर आपका यह कमजोर है तो भी परिसान होने की जरुवत नहीं है क्योंकि असली खेल आपका यह पर टाइपिंग ही है और यहीं आपके एक्जाम को क्या करेगा क्वालिफाई डिस्क्वाई करेगा यह बहुत ज्यादा मैटर नहीं करेगा केवल आपका सेक्सना कटाव आएगा तो टाइपिंग में मैं आपको एक दो सब्दों में बोल लहाँ तीन प्रकार के बच्चे हैं एक ऐसे बच्चे हैं जो 10-15-20 की स्पीड आ रहे हैं वो थोड़ा सा पहले से समझ जाएं बुरा मतमा दिया मेरे बातों का बड़ जो सच्चा ही है वो सच्चा ही है मैं आपको 30-35-40 की स्पीड आ रही है उससे जादा आ रही है उनमें दो कंडिशन है या तो ऑब्जेक्टिब तैयार है या अब्जेक्टिब नहीं तैयार है तो दोनों के लिए मैं बोला हूँ ऑब्जेक्टिब की चिंता एकदम मत करो आपकी बस टाइपिंग अगर 30-35 की करीब आ आभी तो आप देने जाओं हिंदे टाइपिंग नहीं है इंगलेश टैपिंग में जरूरीनिकी स्पीट कम ही हो जै इंगलेस टौर्टिंग में इससे क्सेथे कर तक करता हैं और आपके किस्मत पर एंगुआशन करता है इसलिए आप देने जरूर जाओ और आते हम आप से इन ही बातों के चर्चा करूंगा अभी बात समझना कि अंतिम दस दिन में आप कुछ नया तो पढ़ नहीं पाओगे मैं लाग बोलू कि आप यह पढ़ लो वह पढ़ लेकिन जादा जादा पैनिक ने सो जाएगी और एक बार आप टाइम टेबल देखो अपना टाइ यहां पर बिवाद का इशू नहीं है वह आप पे डिपेंड करता है उसके बाद आप तीन से चार घंटे दिन का डेली कूरस वर्क में निकाल दो जिसमें आपको पता नहीं लगेगा कि कहा निकल जाता है खाना खाना नहां जाना उटना बैटना कोई रिष्तेदार आ गया और इस 14 घंटे के strategy मैं आपको बताऊंगा जिसमें से on average 4 घंटे on average 4 घंटे आपको team परिक्षफ प्रस के साथ देना होगा यहां पर जो आपके division क्लास कर रहेगी मैं पूरा आपको बता रहा हूं कि कैसे division जो best plan है team परिक्षफ प्रस का वो मैं आपको बता रहा हूं 4 घंट आपको देना है इस 10 घंटे में भी टाइपिंग वाले एक से 2 घंटे अपना टाइपिंग निकालके चलो मुलब एक दो घंटे आपका क्या हो जाएगा बचे केवल आपके बचे आपके 8 घंटे हैं यह 8 घंटे आपका डिटल हो जाएगा और यदि अगर किसी की speed किसी की speed 25 चीज से 30 के बीच में हो तो टाइपिंग स्पीड आप ज्यादा तीन घंटे की प्रेक्टिस डेली करो इसमें भले ही थोड़ा कम कर दो क्योंकि अगर यह पास हो गए तो सब्टेक किस्मत अच्छी रही होगी तो आप यहां पी भी पास कर जाओगे और आप से लेक्ट भी कोई लेकिन अगर तीस से कम है तो आप कम से कम तीन घंटे ग्रते मिनिममं प्रेक्टिस करती है चलो अब आते हैं कि हमें कौन से सब्जिक्ट में कौन से स्ट्शन में क्या पढ़ना है तो एक चीज समझते हैं कि हम उसके लिए प्रिविएस कुछ डेटा आलाइस करेंगे लेकिन एक बात आप और समझना कि इस बार जो यह वह हैं ऐंटिए और एंटिए का खेल जो होता है वो बहुत ही कंदा होता है इस बार एजवरेंट के इसके पेपर सेट करने का तरिका बिलकूल अलग होता है अलावाद हाई कोड में ऐसा हुआ था वाप पर पर पचास इंग स्मूछा था इसमें भी कुछ ऐसा आपके साथ हो सकता है जिद्धम आइडिया ना हो लेकिन सबसे ची बात है सुप्रिम कोड ने विग्विप में ही बता दिये कि पचास इंग्लिस कंफर्म आएगा पचीस कंप्यूटर कंफर्म आएगा और पचीस पचीस आएगा तो पैटर्न में कोई बदलाओ नहीं होगा कोशन के लेवल में ऊपर नीचे हो सकता है लेकिन एक बात मैं बोलू कि एंटिये एवरेज पेपर बनाती है यह आपको खोसी वाली बात है कि मैं को इस कुर करने की अगर बात आती है इसकोर करने की बात आती है तो सबसे पहले इख तो सबसे पहले तो इंग्लिस पचास चर यह सबसे ज्यादा मोंस इंपॉर्टेंट सैक्शन है मिरे इस से लो残 हो ब्लगों इसंगों raconet 57ivi सबहर्त है और मैं जानता ह BTS यह आप भी रामते हो कि ये केंद्र इसारी है पूरे भारत में हर तरह के लोग है कुछ एसे राजिये जो एंगल्यिस भासाई हैं और एक जाइ राजिये है जो हिंडी भासी छेतर है इंगल्यिस भासी छेत्र में कौन पूचे जाएंगे जैसे आपका क्या हो गया है जैसे आपका हो गया इन्वार्ज इसमें मैं आपको क्या करूँगा आपको जो वो कैब बुक दिया हूँ आप उसको बहुत अच्छे से पढ़ लो उसमें एक भी मिसिंग नहीं होना चाहिए उपर से मैं आपका दो दो तिन घंटे का दो तिन घंटे में एडम फ्रेजिस कम से कम हंड़ेड गोल्डन जो आपके दो सो से ढ़ाई सो दोनों मिला के आपको दो से ढ़ाई घंटे में करवा दूगा तो मैक्सिमाम आपका वहां से कवर हो जाएगा इसे भी सामको छे वजे यूट्यूब पे क्लास चलती है इंग्लिस की डिवीजन वह आप अभी से नोट कर लो आप उसे देख सकते ह मैं उन बच्चों को बोल ला हूँ कि एडेम फ्रेज़स और यह मैं ऐसी टॉपिक है जहां पर सकते हैं ग्रामर में आप फसकते हो बट आप इडेम फ्रेज़स और इसमें नहीं फसकते हो अगर आप पढ़े हो तो सबसे अची बात है कि यहां पर ऑप्शन को एलिमिनेट क पर पैसे हो गया 5 इडेम हो गया 5 वनवर सब्सक्रीशन हो गया इनसे नंबर उड़ते हैं 15 10 25 यानि कि इंगलिस में अगर आप देखो तो 50 में से 50 में से 25 कोशन क्या है 25 कोशन इसकोरी यह 25 पार्ट इसकोरी है और आपको 10 दिन में सबसे ज्यादा मेहनत इनहीं पार्ट पर पेपैसेज पेपैसेज पेपैसे चीज जहां पर आपका ज़रूरी होता है आप यह दो पराइब गभब आते हैं वो पड़ ही नहीं पाते एक जो इंगलेस रेक्डित होते हैं वो आने वाले नौज दिनों में आपके पास 50 पैसेज हो जाएंगे और 50 पैसेज फिर आप comfortable महसूस करने लगोगी और exam में वो आपका score boost करा देंगे पांच-पांच के 2 पैसेज आएंगे और ये कितने होंगे ये 10 नंबर की होंगे अब आते हैं बाकी जो पार्ट पर 25 में इन 25 में देखो मैंने एक class 20 की करवाती है अब जो बचा समय है इसमें अब मत पढ़ो जितना आपको आएगा उतना कर लोगे वरना निगेटी भी करके आओगे वन फोर्थ निगेटीव होता है और इतिहास गवा है कि सबस्यादा निगेटीव कहां पर होता है एरर वाले पार्ट में होता है तो अगर आपको डायरेक कुछ दिख रहा है तो ठीक है वरना इसे नहीं चोगे तो भी काम चल जाएगा बाकी आपका फिलर से कोशन उठ जा पांच आपना बढ़ाली को मतलब 25 से 30 हो जाएगा क्योंकि यहां पर अच्छे स्कूर कर पाऊगे तो यह आपका रहा है यह वाला पार्ट दूसरा हम इंग्लिस को देखते तो इंग्लिस में आपको कलना क्या है आपको मैं 30 30 मतलब किस के लिए जो चार पार्ट वो पड़ लगाने वाला सबस्क्राइब लगाने वाला क्या है सेक्सें जी अब दिमाग लगाने का मतलब यह नहीं कि सबस्क्राइब समय दो दिमाग लगाने का मतलब क्यों इतना पढ़ो जितने में आपको काम बन जाए जैसे आपको केवल क्या पढ़ना है करेंट पढ़ना है साब कोशन और इस बाद फिल से प्रेटिक्शन है एंटी ए है तो करेंट अच्छा पूशता है और इसमें आपको साथ से अर्फ नमबर उड़ सकते हैं उसके बाद उसके बाद आपको क्या पढ़ना है पॉलिटी पढ़ना है ठीक है यहां से कोशन उठेगा क्योंकि यह सुप्री पढ़ना है लेकिन यह भी इसका एरिया वास्ट है है ना इसमें इस्टाटिक जीके में क्या-क्या पढ़नों यह भी कुछ पता नहीं होता है तो अंटिन दस दिनों में मैं यह नहीं बोलूगा कि इसे कहीं से उठाके रखने लग जाओ आपको मैं इतना बोलूगा समय अच्छे तो पागल कर देते हैं जैसे आपको क्या करना है कि अब पांट चार और मैं साथ यह बोल लों करेंट आपको च्छे मंत पढ़ना है आप चब्वी सेतंबर को पेपर होना इसका मज़ब सब्थम्बर नहीं पूचा जाएगा तो सब्थम्बर एक सब्थम्र से पह इसा नहीं कि आप मिनरल से पढ़ो नहीं इंडियन पॉलिटिकल जग्रॉफि इस से कौन सी रेखा जाती है कौन सा स्टेट कितने बांटरी को सेयर करता है यही सारी चीज पढ़ना है उसके बाद मांटेन रिबर पास और आपके जो परियोजना है इन से पूछना है बस इस पढ़ने की आवसकता नहीं है तो GS में आपको सबसे कम पढ़ना है उसके बाद देखा जाए aptitude अब aptitude में भी देखो दो टाइप के बच्चे हैं एक ऐसे हैं जो math background वाले हैं एक ऐसे बच्चे हैं जो reasoning background वाला होगा जो उसका reasoning भी अच्छा होगा ऐसे हैं जो GS background वाले होते यह वाला portion आप जरू करो और reasoning वाले पार्ट में भी इस बार NTA करा रहा है तो previous paper से मैं नहीं बोल सकता हूँ कि केवल जैसे पिछली बार क्या होगा था केवल direction से पूछ लिया था blood relation से केवल दो topic उठा लोगे तो 12 देरा question में से कम से कम 7-8 question केवल 2 topic से था लेकिन इस बार यह average लेके जाएगा हार topic से थोड़ा थोड़ा पूचेगा बट reasoning ऐसा है कि आपको कोई skill नहीं चाहिए होती है केवल कुछ chapter होते हैं जैसे clock हो गया calendar हो गया है इनके आपको इक particular formula चाहिए होता है या एक दू chapter और बाकी आप general exam में बैठे बैठे भी लगा सकते हो अगर सकता है और number 12-13 question reasoning के पूचेंगे आप इसमें कम से कम 10 plus question करने का प्रयास करो और अगर maths भी अच्छी है तो maths भी 12 question पूचेगा कम से कम 8 plus वहाँ पी score करो यानि कि जिनकी maths अच्छी है उनको strictly 20 plus आपका आराम से हो जाएगा और जिनकी नहीं है उनके भी 15 plus होने चाहिए अब direction sense पर लो और आप हां blood relation हो गया direction sense हो गया दो topic यह हो गया बाकी तो इसने arrangement और पैसेज पर पूचा था अब आप coding decoding से भी एक question मिल सकता है आप सा series से भी एक question मिल सकता है अनलोजी से एक question मिल सकता है उसमें कोई particular syllabus नहीं डिफाइं किया है बट आप blood relation direction sense और calendar एक किवल calendar क्य पढ़ने की जरूबत नहीं है यहां पर केवल आप किस पर focus है ना test series में जितने question कराये जा रहे हैं आप उनकी practice करते रहो बस अब आते हैं हमारे पास math वाले पार्ट में math वाले पार्ट में देखो तो आपको किस में करना है सबस्यादा percentage percentage आप cover कर लो profit and loss cover कर लो उसके सब्सक्राइब कर रहा हूं अगर इतनी टॉपिक आप अच्छे से कर लेते हो इन 10 दिनों में तो आपके बारा अगर कोशन पूंचे का तो बारा में से 8 प्लस कोशन आपके कहीं नहीं है बहुत आराम से कर लोगा basic basic पढ़ो बहुत बीप पढ़ने की इसमें आवसकता नही क्लियर हो गया तो देखा जाए तो मैं एक बार आपको पूरी तरीके से बता दियो अब computer में आपको कुछ नहीं पढ़ना है इस 10 दिन में जो आपको test series करा ही जा रही है वो test series आपको करना है plus केवल MS office MS office पढ़ लो और test series जो 80 साम को 7 बजे computer में special special 7 PM पे computer की practice आपको करा रह है आप उस class को एक घंटा डेली लो और उसके बाद आप MS office खुद से पढ़ो और test series आप खुद से करो जो आपको परिक्षा प्लस से अविलेबल कराया जा रहा है इतना कर लोगे तो आपके computer में जो 25 portion है इतना किवल कर लेने मातर से आपके 20 plus computer में आ जाएंगे तो अभी आ S और reasoning में भी आप 20 plus कर लें तो 20 20 40 और GS में GS में अगर केवला आप इतना कर लोगे जितना मैं आपको बताया था तो पांच चार नौ साथ 16 फिर भी 15 portion कर लोगे मैं उन बच्चों के लिए बोलना हूँ जिनका GS कमज़ोर होता है GS में उठता नहीं है तो 40 और 15 15 यहां पे हो है क्योंकि समय बहुत कमला है बच्चा पैनिक है दूसरी बाद टाइपिंग एक साथ है इसने बहुत सारे बच्चे टाइपिंग में छट जाएंगे और निगेटीव उन फोल्द है सेलेक्शनल को टाप भी है तो उसमें भी छट जाएंगे इस कारार से अगर कोई 85 भी स्क आपको बता रहा हूं हैाना देखो पहले तो 4 गंते में आपको करना कह एक ओवर चल रही है इंग्लिस एक खंसने कहां पे चल रही है पर एकृट यूट्यूब चनल पर है ना यूट्यूब चनल पर चल रही है और एक आवर आपको क्या हां पर देना है एक आवर आपको साथ से आठ पीम पर देना है यह कंप्यूटर की क्लासे से लाई जा रही है दो घंटा यह हो गया और दो घंटे की आपकी टेस्टरीस प्रेंडक्ट क कराई जा रही है यह परिक्षा प्लस ऐब पर कराई जा रही है इसे आप करो चार गंटा आपका यह हो गया बाकि आपके पास जो 10 गंटे बच रहे हैं उसमें 2 घंटे आप क्या करो टाइक पिंग को देदो दो घंटे आप क्या कर दो टाइपिंग को दे दो ठीक दो घंटा टाइपिंग को दे दो और उसके बाद जो आपके आठ घंटे बच रहे हैं आठ घंटे में आपको सबसे जादा क्या पड़ना है आप इस टिटली दो घंटी इंगलिस को दो दो घंटे इंगलिस को दो एक घ गंटे, दू गंटे भी divide कर दूँदों, मैं बताता हूँ, GS को दे दूँ और एक गंटे, reasoning, एक ही गंटे क्या कर दोँ, MatS को दे दूँ, इसमें अब के 2, 2, 4, 2, 6, 2, 8 गंटे का हो गया, अब आप इन में से किसी एक कम को इसमें बढ़ा सकते हूँ, थोड़ा सा कम करके इनको आप थोड़ा सा बढ़ा सकते हूं, वो आप पर depend करता है, आपका ये divide होना चाहिए, टॉपिक मैंने बता दिया क्या पढ़ना है, जैसे English में आपको पैसे प्रेक्टिस करना है, वर्न बर्श रफ्रिटूशन प्रेक्टिस करना है, इसके साथ साथ आपको थोड़ा बहुत फिनाने बाकी आप गाहा में बहुत फोड़ा प्रेक्टिस करो केवल, और ज्यादा से ज्यादा बेटर है, यहाँ पे समय बचाके आप इन तीनों में से किसी को देशकते हो, मैथ में आप थोड़ा प्रेक्टिस करो जो चैप्टर में आपको बोला समय मिलता है तो कर लो, वरना फिर आपका क्या हो जाएगा, LCM, SCF और Divisability इन पे प्रेक्टिस कर लोगे, तो इससे आपका क्या हो जाएगा, यह आपका टाम टेविल बता दिया हूँ, आपको यह भी बता दियो, कौन से टॉपिक आपको पढ़ना है, उमीद यह सेशन आप आपको बहुत ज्यादा कामगार आएगा इस strategy पे, और यह मैरी बताया दोर एक general strategy है, आपकी अपनी भी strategy हो सकती है, तो आप उसे भी follow कर सकते हो, ठीक है, वो कोई जरू नहीं कि आप strictly मेरी ही follow करो, यह मैं एक general बताया हूँ, बाकी आप ऐसे पढ़ते रोगे, सामको 6-7 ब